हेलो नमस्कार, आप देख रहे हैं Study 24 Official. मैं Harbir Singh एक बार फिर से आप सभी का स्वागत करता हूं। तो जैसा आपने टाइटल और थंबनेल में देखा है उसी के बारे में हम बात करने वाले हैं, तो वीडियो के साथ बने रहिए। तो आज की इस वीडियो में जो हम बात करने वाले हैं, DSSSB का एक नोटिस आया था और उस नोटिस में Candidates ने जो गलती की है उसका खामियाजा उनको भुगतना पड़ रहा है। तो वो वही वाली बात हो गई कि अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारना। तो Candidates ने खुद अपना नुकसान किया है, तो वो नोटिस हम देखेंगे। इससे पहले डिस्क्रिप्शन बॉक्स में हमारे Study Group का लिंक है, जिसके साथ आप ज़रूर जुड़ें। इसमें आप लोगों का फ़ायदा है। देखो वहाँ पे कोई ऐसी तो चीज़ नहीं है, कुछ लोग कमेंट करके भी बोलते हैं कि प्रमोशन कर रहे हैं। यहाँ पे प्रमोशन शायद उन लोगों में बुद्धि कम है, या तो यहाँ पे प्रमोशन वाली कोई बात नहीं है। एक दूसरे के साथ डिस्कशन आप लोग कर सकते हैं, आपको जानकारी वहाँ पे दे दी जाती है, तो आप लोगों का फ़ायदा है उसमें। और इसके अलावा Telegram Channel को भी आप ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि कुछ मुद्दों पे वीडियोस नहीं बनाते, पोस्ट के माध्यम से आप लोगों को डायरेक्ट वहाँ पे जानकारी दे दी जाती है, तो आप ज़रूर से ज़रूर वहाँ पे जुड़ें। और चैनल को ज़रूर से ज़रूर आप SUBSCRIBE कर लें, क्योंकि जो अच्छे Candidates हैं उनका सपोर्ट ही हमें आगे बढ़ा रहे हैं। तो आप प्लीज़ चैनल को ज़रूर SUBSCRIBE करें। आपके लिए सिर्फ छोटा सा क्लिक है, लेकिन हमें अच्छा लगता है। तो अभी DSSSB ने एक नोटिस जारी किया था, ये 27/7/2022 का ये नोटिस है, अगर आप देख पा रहे हैं इसे। तो यहाँ पे क्या है, काउंसलर, अ, काउंसलर की यहाँ पे, अ, पोस्ट थी पैंतालीस बट्टा इक्कीस। तो ये रिजेक्शन नोटिस है। और रिजेक्शन क्यों किया हुआ है कि Candidates ने अपने ई डोजियर ही अपलोड नहीं करे, तो ये ध्यान रखें, ई डोजियर ही अपलोड नहीं करे और इस वजह से इन Candidates को रिजेक्ट कर दिया गया और इनकी नौकरी चली गई। चलो हो सकता है कि इनमें कुछ ऐसे भी होंगे जो, अ, उनके पास डॉक्यूमेंट शायद ना हो, प्रैक्टिस के लिए दिया हो, लेकिन ऐसी पोस्ट में मेरे हिसाब से वही Candidates भरते हैं जो एलिजिबल होते हैं। तो इन Candidates ने या तो इनको नोटिस नहीं मिल पाया, जानकारी नहीं मिल पाई, तो सिलेक्शन के बाद इनकी नौकरी चली गई है। तो वही वाली बात हो गई कि अपने पैर पे कुल्हाड़ी मारना। तो मैं चलो ज़्यादा तो कुछ नहीं बोलूँगा, लेकिन हो सकता है कुछ और भी रीज़न हो, लेकिन फिर भी बड़ा दुखद है और हमें बड़ा दुख है कि इन Candidates के हाथ से नौकरी चली गई है। तो आप लोग क्या कहते हैं कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताइए। आप लोगों के और भी कोई क्वेश्चंस हैं तो ज़रूर बताइए। सो थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद।